देड़ सो से अधिक बच्चों का चल रहा था क्लास कोचिंग में ही मिला रसल वाइपर साब फिर मास्टर साब ने जो किया सब देख हैरान रह गए भागलपूर के सब और प्रखंड के मीराचक इस्तित नया अटोला में दिब जोती कोचिंग संस्तान में एक भयावा घटना घटी वहाँ चल रही कलास में आचानक ही एक रसल वाइपर नजर आ गया जिससे मौके पर मौझूद डेड़ सो बच्चों में भगदर मच गई घटना के समय बच्चे इधर उधर भागने लगे और साब भी अपनी जान बचाने के लिए जाड़ियों में छिपने लगा कोचिंग के संचालक दीपक कुमार ने तुरंत वन विभाग को सुचित किया लेकिन वन विभाग की टीम ने बताया कि वे कहलगाओं में है और आने में समय लगेगा दिपक कुमार ने इस्तिती को समाले की ठानी और लाटी डंडे की मदद से सांप को पकड़ने की कोशिस की उन्होंने सफलता पूरवक सांप को एक डब्बे में बंद कर रिया जिसकी लंबाई तीन हाथ से अधिक थी इस घटना की जानकारी मिलते ही वहां लोगों की भीड जूट गई बाद में वन विभाग की टीम पहुँची और सांप को अपने साथ लेकर गई दीपक ने बताया कि कोचिंग में क्लास चल रहा था जब बच्चों ने सांप देखा तो भगदर मज गई यह घटना आस्थानिया लोगों के लिए एक चेताबनी बन गई है कि उन्हें ऐसे खतरनाक जीवों से साबधान रहना चाहिए कि प्रवा लोगों से से क्या खळाएन चाहिए रहा जब जया है यह तो, तो प्रे माद कर दो, जो आगए जा टेखा कर दो, जो घाए रहा है कि काष्ट और मभाईपिय एक घरप्गा खुटक टाख़ी अ अपर आटा है इवा जोई लो तूम उचल के ताटा है यह रिए रिश्ट अपाटा इस बार जाता है मैं भॉक्रा बादा इट कर दो एक लोगाई लोग्या जलाला कर दो दो ले कर दो दो लेक्टार का लिए अफ़ल से नीचिक टूम्यार को लेक्टा आटा है झाल झाल